नमस्कार बहुत स्वागत है आपका विहारी नूज में मरतन सेन भारती अज हम बात करेंगे ट्रेनों के एक नए नियम को लेकर रेलवे अपने यात्रियों के सुगधा का ध्यान रखता है रेलवे इस बात का भी ध्यान रखता है कि रेल यात्रियों को यात्रा के दवरान कि करना पड़ता है हानाके रेलवे के नियमों को देखें तो इसमें इस बात का भी जिक्र है कि जब आप यात्रा कर रहे हैं तो आपको किसी तरह की कोई परसानी नहीं होगी जैसे कि यात्रा के दौरान आपको कोई सीट को ले करना कुछ बोले जहांतर की टिकेट एकजामनर भ बात करते हैं मिडिल वर्थ पर सोने को लेकर तो सबसे पहले बात करेंगे मिडिल वर्थ पर सोने के नियम के बारे में रेल में यात्रा के दौरान हम सभी लोगों ने यह देखा होगा कि मिडिल वर्थ को लेकर यात्रियों की थोड़ी परिसानी होती है बतातें कि ट्रेन म यात्रा के दोरान लोर वर्थ वाले यात्री को काफी परिसानी होती है। आप जो है अपना वर्थ खोल दे या फिर लगा दे यानि कि सब कुछ जो डिपेंड करेगा वो लोर वर्थ की बीट में अगर आपका मेडियल वर्थ मिलता है तो आप लोर वर्थ वाले से अपना अंडर्स्टेंडिक बना कर आप उस पर सोच सकते हैं। टी रात के 10 बजे के बाद आपको डिश्टर्ब नहीं कर सकते। इसका मतलब यह हुआ कि रेल्वे यह मानता है कि आप अगले एक या फिर दू अस्टॉपेज तक इस रेल को पकड़ सकते हैं या फिर बोगी में कहीं हैं तो आप अपनी सीट पे पहुंच सकते हैं। अगर आप दो अस्टॉप तक ट्रेन को नहीं पकरते हैं या फिर अपनी सीट तक नहीं पहुंचते हैं तो तिसरे अस्टॉप के बाद टी टी के पास पूरा थिकार होता है कि वह आरेसी लिस्ट वाले यात्री को जो है वह सीट उपलब्द करा सकता है। यातरा के दोरान अगर आप चाहते हैं कि आपकी यातरा के अंतिम अस्थान में बदलाब किया जाए तो रेलवे में इसकी भी सुविधा है। कराई जा सकती है। अगर कोई सीट खाली नहीं रहा तो आपको चेयर यान पर भी यातरा करना पड़ सकता है। ऐसे में अगर आप आने वाले दिनों में रेल से यातरा करने की सोच रहे हैं तो इन नियमों को जरूर जानने ताके यातरा के दोरान आपको किसी तरह की कोई परेसानी नहों और इसका सुविधाओं का पूरा लाव उठा सके। बिहार और बिहार से जड़ोवे और बेसेंग खबरों के लिए बने रहें बिहारी नोच के साथ मिश्यदे जय जाजद धन्देबाद।